प्राइम टाइम बुलेटिन के प्रायोजक हैं
Earth Skin and Fitness Centre,
Bharat का पहला व एकमात्र QAI accredited centre,
US FDA and European Union approved equipments. Earth Building, Madhuban, Udaipur.
नमस्कार, मैं हूं ज्योति। आप देख रहे हैं news 91 Rajasthan. Prime time bulletin में आपका स्वागत है। प्रदेश और संभाग की ताजातरीन खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। चलिए खबरों का सिलसिला शुरू करने से पहले नजर डालते हैं अब तक की टॉप हेडलाइंस पर।
हेडलाइन के प्रायोजक हैं
डॉक्टर अनुष्का विधि महाविद्यालय, कानून के क्षेत्र में अपना मुकाम बनाए।
Pratapnagar, Transport Nagar, Airport Road, Udaipur.
पटवारी ने कृषि भूमि का सीमा ज्ञान कराने के एवज में मांगे 8000 रुपए। एसीबी की टीम ने 6000 की रिश्वत लेते रंगे हाथों किया गिरफ्तार। पत्नी को नहीं भेजने से नाराज युवक ने साले पर चाकुओं से किया जानलेवा हमला। थाने के टॉप 10 आरोपियों में शुमार निकला आरोपी। एमबी अस्पताल में खून का सौदा करते दबोचा गया शख्स। शांति भंग की धाराओं में कार्रवाई कर आरोपी को छोड़ने पर उठे सवाल। और महिला की हत्या कर शव के टुकड़े अलग अलग स्थानों पर फेंकने के आरोपी महिला मित्र सहित हुआ गिरफ्तार। बीकानेर में की हत्या, जोधपुर आकर फेंके शव के टुकड़े, जांच में जुटी पुलिस। राजसमंद में एसीबी टीम ने एक पटवारी को 6000 रुपए की रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। कुंभलगढ़ तहसील कार्यालय में तैनात पटवारी को रिश्वत लेते ट्रैप किया गया। कृषि भूमि के सीमा ज्ञान के लिए पटवारी ने 8000 रुपए की रिश्वत की मांग की थी, जिसकी शिकायत के बाद मामले का सत्यापन करते हुए एसीबी ने आरोपी पटवारी को 6000 रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया। एसीबी के महानिदेशक डॉक्टर रवि प्रकाश मेहरडा ने बताया कि एसीबी कार्यालय में पीड़ित ने कुंभलगढ़ तहसील में कार्यरत पटवारी अशोक कुमार के खिलाफ शिकायत दी थी और बताया था कि उसकी कृषि भूमि के सीमा ज्ञान के लिए पटवारी 8000 रुपए की रिश्वत की मांग कर परेशान कर रहा है। इसके बाद एसीबी के उप महानिरीक्षक पुलिस राजेंद्र प्रसाद गोयल के सुपरविजन और एएसपी हिम्मत सिंह चारण के नेतृत्व में शिकायत का सत्यापन किया गया। इस पर पुलिस निरीक्षक मंशा राम ने शुक्रवार को ट्रैप की कार्रवाई करते हुए आरोपी पटवारी अशोक कुमार को पीड़ित से 6000 की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया। शिकायत के सत्यापन के दौरान आरोपी ने पीड़ित से 2000 रुपए वसूल लिए थे। आरोपी पटवारी को पटवार मंडल बड़गांव, ओलादर और कालिंजर का अतिरिक्त चार्ज भी सौंपा हुआ था।
Oh God Sneha, so dirty. मैं तो अपने आप को साफ रखना पसंद करती हूँ।
टॉयलेट कौन साफ करेगा? तेरी माँ? वाइटिक्स टॉयलेट क्लीनर रखे टॉयलेट को हमेशा clean and fresh. Whitex Homes, clean homes.
Dungarpur जिले की कोतवाली थाना पुलिस ने थाना क्षेत्र के टॉप 10 वांछित आरोपियों में शुमार और हत्या का प्रयास करने के आरोपी को गिरफ्तार किया है। आरोपी द्वारा उसकी पत्नी को नहीं भेजने से नाराज होकर साले पर चाकू से जानलेवा हमला कर उसकी हत्या करने के प्रयास का आरोप है। dungarpur द्वारा आरोपियों की धरपकड़ के लिए विशेष अभियान चलाया जा रहा है, जिसके तहत अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक निरंजन चारण, वृत्ताधिकारी राजकुमार राजौरा के सुपरविजन में कोतवाली थानाधिकारी भगवान लाल के नेतृत्व में विशेष टीम का गठन किया गया था। टीम द्वारा वांछित आरोपियों की तलाशी के दौरान मुखबिर से मिली सूचना के आधार पर 12 जून को भंडारिया में पत्नी को नहीं भेजने से नाराज एक आरोपी द्वारा अपने ही साले पर चाकू से जानलेवा हमला कर हत्या का प्रयास था। ये आरोपी थाना क्षेत्र के टॉप 10 आरोपियों में शामिल था। साले ललित मीणा ने बताया कि 20 अप्रैल को उसका जीजा और बहन कल्पना दोनों उसके घर भंडारिया आए हुए थे। उसका जीजा वहीं पर रहकर dungarpur में कभी कभी मजदूरी पर जाता था। 7 मई को जीजा मोहन ने उसकी बहन कल्पना के साथ मारपीट की। इस पर कल्पना के बड़े भाई ने नाथू पदमात निवासी भंडारिया उपलाफला उसे लड़ाई से झगड़ा करने से रोकने के लिए समझाया, जिससे नाराज होकर 12 मई को जीजा मोहन ने मौका पाकर नाथू पदमात के साथ जान से मारने की नीयत से चाकू से हमला कर दिया और चाकू से पेट, पीठ, सिर और दोनों हाथों पर वार कर चोटें पहुंचाने की रिपोर्ट दर्ज होने के बाद पुलिस ने तफ्तीश करते हुए आरोपी मोहन गरासिया को गिरफ्तार कर लिया।
Situated in the outskirts of Udaipur, Udaipur's only CBSE affiliated school, Rana Pratap English Medium School. Peaceful and hygienic environment, free bus facility from nursery to class 3, 100% quality result, well-maintained and updated library, well-equipped physics, chemistry, biology and computer lab, huge playgrounds. Rana Pratap Senior Secondary School, RBSC, separate boys and girls hostels, Rana Pratap Group of Institutions, behind Petrol Pump, Bhinder, Udaipur.
Chaudhary
उदयपुर के MB अस्पताल में खून के सौदागर को पकड़ने का मामला सामने आया है। खून के इस सौदागर को पकड़ने के बाद ब्लड बैंक के अधिकारियों ने इसे पुलिस को सपोर्ट भी किया, लेकिन पुलिस ने कोई लिखित रिपोर्ट नहीं होने की बात कहते हुए उसे सिर्फ 151 धारा यानी कि शांति भंग करने की धाराओं में पाबंद करके छोड़ दिया। ऐसे में सवाल ये उठ रहा है कि ये शख्स दोबारा इसी तरह की हरकत करेगा तो इसका जिम्मेदार कौन होगा। आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा ये वीडियो 18 तारीख का बताया जा रहा है। उदयपुर के MB अस्पताल में इस व्यक्ति को पैसे लेकर ब्लड डोनेट करने के आरोप में ब्लड बैंक से संबंधित लोगों ने ही पकड़कर पूछताछ की तो इस शख्स ने स्वीकार किया कि उसने 7,000 रुपए लेकर 2 यूनिट ब्लड डोनेट कराने की बात तय की थी। मरीज के अटेंडर ने दलाल को कैश 7,000 रुपए दे दिए। इसके बाद दलाल ने सिर्फ 1 यूनिट ब्लड ही डोनेट करवा पाने पर सारा मामला खुल गया। पूरी बातचीत का वीडियो सामने आने के बाद इस मामले में कोई बड़ी कार्रवाई नहीं होने पर सवाल उठ रहा है कि क्या लोगों की जान से खिलवाड़ करने वाले खून के सौदागरों को रोकने की दिशा में कोई बड़ी कार्रवाई नहीं की जाएगी? क्या ये खून के सौदागर इसी तरह अपना काला कारोबार करते रहेंगे?
हाँ, ज्यादा होशियार है क्या?
ये गौतम नाम का पेशेंट था, यही था ना? गौतम ही नाम बताया ना तेरे को? ठीक है। एक आदमी से मुलाकात कब हुई तेरी? फोन करके बुलाया या आप इनको मिले थे? आप बुलाए क्या इनको फोन करके? मतलब आप फोन करके बुलाए या आपको ये नीचे मिला तो आप वाइफ फिर इसको ऊपर लेकर आए?
अरे चुप करो, उसको बोलने देना।
अरे आप चुप रहो, बताओ भाई तू बता।
मैं बताऊं, पहले इसकी हमारी कोई मुलाकात नहीं थी।
अच्छा।
हमारे एक रिश्तेदार था, उससे इनकी मुलाकात हुई थी, बराबर। फिर बाद में एक फोन करके बुलाया, तो इसकी हमारी मुलाकात हुई। इसने बोला तुम्हारा काम हो जाएगा, पैसा दे देना।
कितने मांगे?
कितने रुपए मांगे आपसे?
7,000।
7,000 में बात हुई। कितने जनों के डोनेट करने की बात हुई? 7,000 में।
दो जने।
और डोनेशन कितने ने किया? एक जने ने सिर्फ। 7,000 रुपए में एक डोनेशन हुआ। बाकी लोग कहाँ गए तेरे साथ वाले? नहीं तो वो क्यों डोनेट नहीं किए? जब 7,000 रुपए लिए तो वो क्यों डोनेट नहीं किए? पैसा तो आपने मांगा ना, इससे पैसा आपने मांगा ना।
तो आगे वाले ने मुझे बोला था कि इनसे पैसा ले लेना, इसलिए मैंने वो किया।
आपने 7,000 रुपए कैश दिए या फिर फोन पे किए? कैश दिए 7,000 रुपए। ठीक
ठीक, अब छोड़ दो, अभी अपने आप।
Amar Ashish hospital and test tube baby centre Udaipur, जहां आधुनिक तकनीक से मिलता है निसंतान दंपतियों को संतान सुख। तो आज ही डायल करें अपनी खुशियों का नंबर 02942429044।
GITS, your pathway to bright future. Experience a new era in technical education. Building excellence for building a future. Geetanjali Institute of Technical Studies, Airport Road, Dabok, Udaipur, Rajasthan.
एक महिला के टुकड़े टुकड़े कर अलग अलग शहरों में फेंके जाने का सनसनीखेज मामला सामने आया है। जोधपुर के एक नाले में महिला के सिर और हाथ बरामद हुए हैं। घटना 6 दिन पहले बीकानेर में हुई बताई जा रही है। शुक्रवार को जोधपुर के एक नाले में महिला का सिर और हाथ मिले। इससे 6 दिन पहले बीकानेर में महिला की सिर कटी लाश बरामद हुई थी। बीकानेर पुलिस ने इस हत्या के आरोप में एक महिला समेत 2 आरोपियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस के मुताबिक जिस महिला की हत्या हुई है वो नागपुर के रहने वाली है और उसका नाम मुस्कान बताया जा रहा है। मुस्कान नामक महिला की हत्या जोधपुर निवासी विकास मान और उसकी लिव इन पार्टनर संगीता द्वारा किए जाने का आरोप है। इन्होंने मुस्कान की हत्या के बाद शव के टुकड़े अलग अलग शहरों में फेंक दिए थे। बीकानेर पुलिस महिला के अन्य बॉडी पार्ट्स की तलाश कर रही थी। इसी सिलसिले में शुक्रवार को बीकानेर से प्रशिक्षु आईपीएस रमेश पुलिस की टीम के साथ जोधपुर पहुंचे। जोधपुर में रातानाड़ा थाना पुलिस के सहयोग से पांच बत्ती इलाके के नाले में सर्च अभियान चलाया गया। इस दौरान एक कट्टे में सिर और दोनों हाथ पुलिस को मिले। बीकानेर पुलिस की टीम एक महिला और पुरुष को बीकानेर से जोधपुर लेकर आई है, जिन्हें आरोपी बताया जा रहा है। उनकी निशानदेही पर ही मृतका के बॉडी पार्ट्स की तलाश की गई थी। पुलिस बॉडी के कपड़ों की तलाश कर रही है।
जैसा कि आप सबको विदित है कि 15 तारीख को जेएनवीसी थाना इलाके में गड़सीसर रोड पे जो कचरा डंप यार्ड है, वहाँ पर एक हीनियस क्राइम मर्डर हुआ था, जिसमें एक लाश, डेड बॉडी हमें एक महिला की मिली थी, जिसका सर नहीं था और दोनों हाथ भी कटे हुए थे। तुरंत इस पर मौके पर सभी सीनियर ऑफिसर्स और मैं खुद गए थे। हमने FSL से और डॉग स्क्वाड से पूरे मौके का मुआयना कराया था। डेड बॉडी की पहचान के लिए उसे बाकायदा SOP के हिसाब से मॉर्चरी रूम में रखा गया था। डेड बॉडी की पहचान जब नहीं हो पाई SOP के हिसाब से 72 घंटे में, तो वीडियोग्राफिक बोर्ड से मृतका का पोस्टमार्टम कराया गया और उस बोर्ड में सभी तरीके के डॉक्टर्स को इंक्लूड किया गया। पोस्टमार्टम के दौरान भी हम सभी वहाँ मौजूद रहे। इतने हीनियस क्राइम को देखते हुए तुरंत SIT का गठन किया गया। SIT जो लीड कर रहे थे एडिशनल SP city Deepak ji और IPS Ramesh ji, उनके साथ साथ सभी थाना अधिकारी सिटी के इसमें इन्वॉल्व किया गया, DST को इन्वॉल्व किया गया, हमारी साइबर टीम को इन्वॉल्व किया गया। बीकानेर पुलिस के मेरे टेन्योर के सबसे चैलेंजिंग केस के रूप में मैं इसको लेती हूँ, क्योंकि इसमें महिला की पहचान करने का हमारे पास कोई भी क्लू नहीं था और जितनी भी मिसिंग रिपोर्ट्स हमने यहाँ से या आसपास के इलाकों से या आसपास के ज़िलों से देखी थी, उसमें भी इसकी पहचान नहीं हो पा रही थी। लेकिन फिर भी महज 5 दिनों में बीकानेर पुलिस ने इतने चैलेंजिंग केस का खुलासा किया है, जिसमें सबसे अहम भूमिका हमारे हेड कांस्टेबल हेतराम और कांस्टेबल शिवराज की रही है। इसी के साथ साथ हमारी DST in charge Kuldeep जी और उनकी पूरी टीम और साइबर की भी इसमें बहुत अच्छी भूमिका रही है। पूरी कहानी ये निकल के आई कि जोधपुर निवासी विकास मान जो मेन आरोपी है और उसकी लिव इन पार्टनर संगीता, इन दोनों के साथ मृतका जिसकी पहचान मुस्कान नाम की एक महिला के रूप में हुई है, वो इनके साथ रहा करती थी। मुस्कान संगीता को अपनी बड़ी बहन मानती थी और वो नहीं चाहती थी कि विकास उसके साथ लिव इन पार्टनर में रहे और वो इसका विरोध करती थी। तो अपने एक घर से दूसरे घर विकास और संगीता इसको छोड़ने जा रहे थे। उसके बीच में ये निरंतर मुस्कान जो है उसको बोल रही थी कि मैं तेरे को रहने नहीं दूंगी और इस तरीके का इनकी कोई झड़प हुई। विकास ने पहले गला दबाकर मृतका की हत्या की और उसके बाद उसकी डेड बॉडी को यहाँ बीकानेर में लाकर फेंका और जिसका उसका सर और हाथ काटे, जिससे कि उसकी पहचान ना हो सके और किसी को भी ये पता ना चल सके कि ये मर्डर किसने किया है। और फिर उसने उस सर और दोनों हाथों को ले जाकर जोधपुर के एक पांच बत्ती सिटी में एक नाला है, उसके अंदर कट्टे में डालकर फेंक दिया। ये सारी जो घटनाक्रम है ये हेतराम हेड कांस्टेबल के मुखबिर तंत्र से और स्पेशल मेहनत से जो वहाँ को हम पूरी DST team काम कर रही थी उससे पता चली। एक संदिग्ध गाड़ी की पहले पहचान हुई और उस गाड़ी की पहचान करते करते आरोपी तक पहुंचे।
आरोपी, दोनों आरोपी, मेन आरोपी जिसने हाथ पांव काटे हैं और मर्डर किया और उसके सहयोगी विकास मान और संगीता को अरेस्ट किया जा चुका है। आज जोधपुर पुलिस और नगर निगम जोधपुर की मदद से जो लाश का कटा हुआ सर और हाथ है उनको भी उस नाले से बरामद किया गया है आरोपी की निशानदेही पर। और अब आगे की जो साइंटिफिक प्रक्रिया है उसको भी इसमें इंक्लूड करके उस बॉडी पार्ट्स का भी पोस्टमार्टम कराया जाएगा। और अभी ये दोनों हमारे पास न्यायिक मजिस्ट्रेट के सामने पेश करके पुलिस कस्टडी में है, रिमांड पे है और इनसे आगे भी अनुसंधान अभी क्लियर किया जाएगा। गाड़ी चलाता है, इसका कोई मान टूर्स एंड ट्रैवल्स करके इसने बना रखा है, जिसके पास इसकी एक गाड़ी है जो ये ड्राइवरी का काम करता है। ये जो संगीता जो इसकी लिव इन पार्टनर है महिला, वो और विकास दोनों ही इस डेड बॉडी को जोधपुर से यहाँ बीकानेर लेकर आए।
गिरफ्तार कहाँ हुए मैडम? ये
ये मूलतः निवासी महाराष्ट्र की है, लेकिन इसके दोनों ही पेरेंट्स की डेथ हो गई है, तो उसके बाद से ये पाली जिले में रहती थी और पाली जिले के बाद ये संगीता के साथ रहना।
गिरफ्तार कहाँ हुए मैडम दोनों?
ये इन दोनों को जोधपुर से ही उठाकर लेकर गिरफ्तार किया गया था, वहीं से लेकर आई थी बीकानेर पुलिस की team.
A1 Senior Secondary School, a legend in school education. Co-education English medium with commerce and science stream. School aims at all-round development of children. School aims to create genuine interest for education through playway and audio-visual modes, be able to make sensible choice between right and wrong. Well-equipped physics lab, chemistry lab, biology and computer lab, spacious library and reading room, round-the-clock CCTV surveillance by the management. Admission open for nursery to 12th. A1 Senior Secondary School, 1 North Ayod, University Road, Udaipur.
अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2024 का उपखंड स्तरीय मुख्य समारोह नगर के तुलसी अमृत विद्यापीठ माध्यमिक विद्यालय में हुआ। मुख्य समारोह में सुबह 7 बजे योगाचार्य विष्णु सिंह, सहायक योग प्रशिक्षक राजेश गहलोत के सानिध्य में ताड़ासन, अर्ध चक्रासन, त्रिकोणासन, अनुलोम विलोम, सूर्य नमस्कार, भुजंगासन सहित विभिन्न प्रकार के योग करवाए गए। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2024 के उपखंड स्तरीय मुख्य समारोह में तहसीलदार देवालाल, माध्यमिक विद्यालय के प्राचार्य दुल्हे सिंह झाला, आयुर्वेद ब्लॉक चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर अभिषेक, चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर श्रीमती रजनी और समस्त राजनीतिक पार्टियों के पदाधिकारी, जैन युवा मोर्चा ग्रुप, तेरापंथ सभा मंडल, नगर पालिका कार्मिकों, सभी विभागों के पदाधिकारी, नगरवासी मौजूद थे। आयुर्वेद विभाग के नोडल अधिकारी डॉक्टर अभिषेक ने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाने का मुख्य उद्देश्य लोगों को योग को अपने दैनिक जीवन के एक भाग के रूप में इसे अपनाने के लिए प्रोत्साहित करना है। इस मौके पर राजस्थान स्काउट गाइड संघ द्वारा एक लघु नाटिका का मंचन भी किया गया।
The Omkar School, a pioneer in school education, located at very good location to grow your child with all over development. Familiar environment, 1:15 student teachers ratio. We organize fancy dress, Christmas, Deepavali and sports day. Equipped good transportation facility. Admission open. The Omkar School, 116 Pratap Ji Ki Badi, Amba Mata Scheme, Udaipur.
Poonam furniture 31 वर्षों से आपकी सेवा में। Office, hospitals, hotels, college, corporate और सभी तरह के गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस में टर्न की प्रोजेक्ट्स विशेषज्ञ पूनम फर्नीचर्स आपके लिए लाए हैं 0 डाउन पेमेंट, 0% ब्याज पर आसान ऋण योजना। घर के आंगन सा लगे ससुराल का हर कोना। पूनम फर्नीचर के बिना बिटिया ससुराल न जाए। Poonam furnitures, Hiran Magri, sector 5, main road, Udaipur.
NABARD की ओर से शुक्रवार को 3 दिवसीय तरंग मेले का आयोजन शुरू हुआ। निगम प्रांगण में शुरू हुए इस मेले के उद्घाटन के अवसर पर महाराणा कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर कर्नाटका सिंह सहित नाबार्ड के अधिकारी मौजूद रहे। आयोजकों ने बताया कि मेले का उद्देश्य किसान उत्पादक संगठनों और स्वयं सहायता समूहों को बढ़ावा देना है, साथ ही FPOs और SHGs को जुड़ने और बढ़ाने के लिए एक मंच प्रदान करना है, ताकि कृषकों को आमदनी में इजाफा हो सके। नाबार्ड की ओर से लगाए गए 3 दिवसीय तरंग मेले में विभिन्न प्रकार की करीब 50 स्टॉल्स लगाई गई हैं, जिन पर विभिन्न सहायता समूह द्वारा तैयार की गई सामग्री उपलब्ध है। हस्तशिल्प कारीगरों द्वारा तैयार किए गए विभिन्न उत्पाद यहां उपलब्ध हैं। ये मेला 23 जून तक चलेगा।
The Scholars Arena, an English medium co-education senior secondary school, pre-nursery to 12th, affiliated to CBSE, well-equipped physics, chemistry, biology and computer lab, up to second standard, no school bags, no homework, air-conditioned pre-nursery and nursery classrooms, enabling child to speak fluent English, ensure the best English speaking environment, well-equipped indoor and outdoor game facility. School also ensure full security while pick and drop your child. The Scholars Arena English Medium Senior Secondary School, Savina Bypass, Sector 9, Hiran Magri, Udaipur. Our second branch, New Swami Nagar, 100 Feet Road, Tekri Madadi Link Road, Udaipur.
जिला परिषद की साधारण सभा की बैठक परिषद सभागार में शुक्रवार को हुई, जिसमें ग्रामीण क्षेत्र में कम्युनिटी हेल्थ सेंटर और प्राइमरी हेल्थ सेंटर पर डॉक्टर्स के रिक्त पद होने के मुद्दे के साथ ही ग्रामीण क्षेत्रों में अघोषित बिजली कटौती का मुद्दा भी खूब गरमाया। परिषद सदस्यों ने कहा कि विभाग लंबे समय तक बिजली कटौती कर रहा है, कई बार रात रात भर अचानक बिजली गुल हो जाती है, शिकायत करने पर कोई सुनवाई भी नहीं होती।
जिला परिषद सभागार में हुई बैठक में जिला परिषद सदस्यों ने उनके क्षेत्र में बार बार बिजली गुल होने, लंबे समय तक बिजली कटौती करने का मुद्दा उठाया। इस पर कलेक्टर ने बिजली विभाग के अफसरों को पाबंद करते हुए शिकायतों की तुरंत सुनवाई करने की हिदायत दी। इसके अलावा जिला परिषद सदस्यों ने विशेषकर ग्रामीण क्षेत्र में बारिश से पहले जर्जर हाल सरकारी स्कूलों को रिपेयर कराने की मांग उठाई। इस संबंध में जिला प्रमुख ममता कंवर ने जिला शिक्षा अधिकारी को निर्देश दिए। साथ ही ग्रामीण क्षेत्रों के सरकारी स्कूलों में शिक्षकों के रिक्त पद होने का मुद्दा भी उठा। उदयपुर सांसद मन्नालाल रावत ने कहा कि कृषि विभाग की फार्म पॉन्ड योजना के तहत उदयपुर जिले में अगर किसान कम रुचि ले रहे हैं तो कृषि विभाग के अफसरों को विशेषज्ञों द्वारा इसकी स्टडी करानी चाहिए। स्टडी के बाद उनसे सुझाव लिए जाने चाहिए ताकि स्थानीय स्तर पर योजना में अतिरिक्त सब्सिडी या सुविधा के लिए राज्य सरकार को प्रस्ताव भिजवाए जा सकें। इस अवसर पर जिला परिषद सदस्यों ने बीज मिनी किट वितरण जल्द से जल्द और समय पर कराने की मांग भी उठाई। चलते चलते फिर नजर डालते हैं अब तक की टॉप हेडलाइंस पर।
हेडलाइन के प्रायोजक हैं
डॉक्टर अनुष्का विधि महाविद्यालय, कानून के क्षेत्र में अपना मुकाम बनाए।
Pratap Nagar, Transport Nagar, Airport Road, Udaipur.
पटवारी ने कृषि भूमि का सीमा ज्ञान कराने के एवज में मांगे 8000 रुपए। एसीबी की टीम ने 6000 की रिश्वत लेते रंगे हाथों किया गिरफ्तार। पत्नी को नहीं भेजने से नाराज युवक ने साले पर चाकुओं से किया जानलेवा हमला। थाने के टॉप 10 आरोपियों में शुमार निकला आरोपी। एमबी अस्पताल में खून का सौदा करते दबोचा गया शख्स। शांति भंग की धाराओं में कार्रवाई कर आरोपी को छोड़ने पर उठे सवाल। और महिला की हत्या कर शव के टुकड़े अलग अलग स्थानों पर फेंकने के आरोपी महिला मित्र सहित हुआ गिरफ्तार। बीकानेर में की हत्या, जोधपुर आकर फेंके शव के टुकड़े, जांच में जुटी पुलिस। अपने स्मार्टफोन पर प्रदेश भर की खबरों से अपडेट रहने के लिए आज ही हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाज़त ज्योति को। आप बने रहिए न्यूज़ 91 राजस्थान के साथ। नमस्कार।
प्राइम टाइम बुलेटिन के प्रायोजक हैं
Earth Skin and Fitness Centre,
Bharat का पहला व एकमात्र QAI accredited centre.
US FDA and European Union approved equipments. Earth Building, Madhuban, Udaipur.
ये है चैनल 91 प्लस नेटवर्क और आप देख रहे हैं न्यूज़ 91। न्यूज़ 91, आवाज हम सबकी।